Hello friends, welcome back to Differential Academy. आज हम डिस्कस करेंगे इंडियन इकोनॉमी के कंप्लीट सेशन को। देखिए पार्ट वन और पार्ट टू को हमने ऑलरेडी डिस्कस किया था, तो ये हमारा पार्ट थ्री है, ठीक है। और पार्ट वन के अंदर हमने कौन कौन से टॉपिक डिस्कस किए थे, जो भी फर्स्ट टाइम ज्वाइन कर रहे हैं तो उनके लिए थोड़ा सा मैं बता देता हूँ जो हमने पार्ट वन के अंदर कवर किए थे। देखिए हमने कवर किया था सबसे पहले basic fundamental concept of economy, और हमारे जितने भी टाइप्स ऑफ इकोनॉमी है उसके अंदर देखा था हमने कैपिटलिस्ट इकोनॉमी, सोशलिस्ट इकोनॉमी। और उसके बाद हमने देखिए जितने भी टाइप्स ऑफ इकोनॉमी है जैसे क्लोज्ड और ओपन इकोनॉमी में डिफरेंस देखा था, और डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज, और आप इस पर बेस्ड जितने भी क्वेश्चंस आते हैं आपके मल्टीपल चॉइस, हमने ये सारे क्वेश्चंस को देखा था, ठीक है। फिर हमने देखा था प्लानिंग कमीशन क्या होता है, आपका नीति आयोग क्या होता है, फिस्कल पॉलिसी और आपकी जो मॉनेटरी पॉलिसीज हैं, ये सारी चीज़ों को हमने ऑलरेडी डिस्कस किया था पार्ट टू के अंदर, ठीक है। आज हम डिस्कस करेंगे देखिए पार्ट थ्री। तो जिन लोगों ने पार्ट वन और पार्ट टू को नहीं लिया है उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां से आप पार्ट वन पार्ट टू को ले सकते हैं। देखिए और जो हम जो भी हम ये वीडियो कवर कर रहे हैं इसमें क्या कर रहे हैं, कंप्लीट सेशन कवर करेंगे हम इकोनॉमिक्स का। और ये तीन या चार वीडियो हमारा जो लेक्चर होगा और अप्रॉक्स फोर आवर के अंदर आप कंप्लीट इकोनॉमिक्स कवर कर लोगे। तो आपको चारों वीडियो देखनी है बिल्कुल ठीक है अच्छे से, और उसके बाद अपने शॉर्ट नोट बनाने हैं। और जिन लोगों को अगर प्रॉब्लम होती है अगर शॉर्ट नोट बनाने में, तो मैं जो इस वीडियो में डिस्कस कर रहा हूँ इसका पीडीएफ का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से उसको डाउनलोड भी कर सकते हैं, ठीक है। देखिए बात करते हैं आज के सेशन के बारे में कि कौन कौन से टॉपिक्स हम डिस्कस करेंगे आज के सेशन के अंदर। और वो जो भी जितने भी टॉपिक हम डिस्कस करेंगे बहुत ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाएंगे, बस हम टू द पॉइंट देखेंगे और देखेंगे कौन कौन सी चीज़ें हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो देखिए फर्स्ट टॉपिक हम डिस्कस करेंगे बैंकिंग सिस्टम। कौन कौन सी हमारे इंडिया के अंदर बैंकिंग है, कैसे बैंकिंग सिस्टम की शुरुआत हुई, कैसे ये वर्क करता है, ठीक है, और कैसे इसकी जो पॉलिसीज़ होती हैं वो उसकी मेकिंग की जाती है ताकि हमारे जो आपके कंट्री के अंदर मंदी ना आए, ठीक है, इन्फ्लेशन ना आए, डिवैल्यूएशन ना आए, रिसेशन ना आए। तो ये सारी चीज़ों को देखेंगे और ये टर्म्स हैं क्या एक्चुअल में, कैसे ये चीज़ें काम करती हैं, सबको बिल्कुल डिटेल में डिस्कस करेंगे और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेवेंट ही समझेंगे चीज़ों को। नेक्स्ट टॉपिक हम कवर करेंगे आज के सेशन में बैंकिंग डेवलपमेंट। 1770 से लेके अब तक जो बैंकिंग में जितने भी रिफॉर्म्स हुए हैं वो क्या क्या चीज़ें हैं और क्या क्या इनकी नीड्स हुई, ठीक है, क्या क्या इसके बेनिफिट्स हैं, तो ये सारी चीज़ों को हम देखेंगे आपके थर्ड टॉपिक के अंदर। और उसके बाद कवर करेंगे हम इंपॉर्टेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स। देखिए इंडिया के अंदर जितने भी बैंक्स हैं, फॉर एग्जांपल हम बात करें आईसीआईसीआई बैंक है, ठीक है, आरबीआई है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है और पंजाब नेशनल बैंक है, तो सभी बैंकों के बारे में देखेंगे, इनके स्टैब्लिश्ड ईयर देखेंगे और क्या क्या इनके हेडक्वार्टर्स हैं और कौन कौन से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन इनके ऊपर पूछे जाते हैं आपके सभी एग्जाम्स के लिए, ठीक है। और देखिए जो भी स्टूडेंट्स इसको देख रहे हैं आप सेशन को शेयर कीजिए ताकि मुझे पता लगे कितने स्टूडेंट्स इसको देखते हैं और मुझे अच्छे से अच्छा मुझे फीडबैक मिले ताकि मैं आने वाले सभी लेक्चर्स में अपने आप को बहुत अच्छे से इंप्रूव कर पाऊँ, ठीक है। और उसके बाद हम डिस्कस करेंगे international financial institute. International financial institutes में देखेंगे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है, ठीक है, और आपके यूनेस्को है और आपके जितने भी फाइनेंशियल इकोनॉमिक फॉर्म है और आपके जितने भी ऑर्गेनाइजेशन है जो भी हमारे जो फाइनेंस आपकी स्टेबिलिटी और financial growth of the world के लिए काम करती हैं, सारे इंस्टीट्यूट को देखेंगे, सबकी जो हेडक्वार्टर हैं वो देखेंगे, ठीक है, और कौन कौन सी स्टैब्लिश डेट हैं जो कि हमारे एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सब चीज़ों को कवर करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक हम देखेंगे, देखिए currency and printing press and mints, कौन कौन से जो करेंसी है हमारी, ठीक है। फॉर एग्जांपल बात करें तो हमारे जो आपके करेंसी नोट्स हैं तो वो कहाँ प्रिंट होते हैं, कौन कौन सी प्रिंटिंग प्रेस हैं, ठीक है। जो आपका पेपर होता है जो नोट के लिए, ठीक है, जो कागज़ होता है वो कहाँ आपका मैन्युफैक्चर होता है, वो चीज़ें देखेंगे। इनके ऊपर भी एसएससी काफ़ी क्वेश्चन पूछ लेता है। और मिंट्स के अंदर कौन कौन सी आती हैं, कौन कौन सी आपकी मिंट्स हैं इंडिया के अंदर, जो गवर्नमेंट मिंट्स हैं जो कि क्या बनाती हैं, कॉइन्स बनाती हैं, ठीक है। तो कहाँ पर कॉइन्स बनते हैं आपके जो इंडिया के, जो आपकी गवर्नमेंट जो मेडल प्रोवाइड करती है उनका मैन्युफैक्चरिंग कहाँ होती है, ठीक है। तो ये सारे टॉपिक हमारे किसके अंदर आते हैं, इंडियन इकोनॉमिक्स के अंदर आते हैं। ये थर्ड सेशन है, इसके बाद हमारे दो या चार टॉपिक होंगे वो आपके, उसके बाद उसके बाद आपकी जो इकोनॉमिक्स है वो कंप्लीट फिनिश हो चुकी है, ठीक है। तो आप बार बार वीडियोस को देखिए, शॉर्ट नोट बनाइए और अपने आने वाले एग्जाम्स के लिए अपने इकोनॉमिक्स सेक्शन के लिए बहुत अच्छे से प्रिपेयर कीजिए, ठीक है। देखिए चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट टॉपिक हमारा है बैंकिंग सिस्टम। देखिए अब बात करते हैं, देखिए बैंकिंग सिस्टम। आप देखिए सबको पता है कि बैंक होता क्या है। बैंक से आप क्या करते हो, उसमें सेविंग अकाउंट खुलवाते हो, उसमें करंट अकाउंट खुलवाते हो, लोन भी देता है। तो काफ़ी सारे जो आपके जो काम होता है वो बैंकिंग सिस्टम के अंदर आते हैं, ठीक है। अब बैंक काम कैसे करता है, क्या क्या चीज़ें होती हैं, वो सब चीज़ों को हम इसमें डिस्कस करेंगे और ये देखेंगे कि बैंक का जो नीड है वो उसकी क्या नीड पड़ी हमारे अंदर, ठीक है। तो बेसिकली क्या है हमारा बैंक के बारे में बात कर देंगे इस टॉपिक के अंदर। देखिए अब हम सबसे पहले लिखते हैं बैंक, ठीक है। तो बैंक क्या है, एक आपका फाइनेंशियल आपका वो है, ठीक है, फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशन है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट है एक तरीके से। और वो क्या काम कर रहा है, वो दो तरह के काम करता है, ठीक है। दो तरह के जो हमारे काम परफॉर्म करेगा बैंक। फर्स्ट क्या करता है, डिपॉजिट, ठीक है, जिसको बोलोगे आप जमा करना। तो जो भी स्टूडेंट्स को देख रहे हैं बहुत शॉर्ट नोट बनाइए बहुत अच्छे से और उसके सिर्फ की पॉइंट लिखने हैं, क्योंकि आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है, ठीक है। आपके पास मैक्सिमम 40 डेज़ हैं अगर मैं बात करता हूँ SSC JE exam के लिए। और आर आर आपका देखते हैं RRB NTPC है तो उसका जो डेट है वो कभी भी आ सकता है। आपको देखिए टेंटेटिव डेट जो दी हुई है आप उसको ही फाइनल मान के चलिए, ताकि आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी चले और देखिए आने वाले एग्जाम्स के लिए आप अपने आप को बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर पाएँ। देखिए फर्स्ट आपका जो परफॉर्म करता है वो बैंक क्या करता है, एक तो डिपॉजिट करना और दूसरी चीज़ क्या करना है, और उसी डिपॉजिट से वो क्या करता है, वो लोन देता है आपको, ठीक है। लोन को क्या बोलते हैं आपको, ऋण, ठीक है, ऋण देना। तो ये दो काम जो मेजर परफॉर्म करता है हमारा बैंकिंग सिस्टम। और देखिए डिपॉजिट के अंदर कौन कौन से डिपॉजिट होते हैं, क्या क्या चीज़ें होती हैं, वो देखते हैं मेन जो की फीचर्स हैं हमारे, ठीक है। तो फर्स्ट हमारा की फीचर क्या है आपका, फर्स्ट is saving account. तो आप देखिए आपको पता है आप सेविंग अकाउंट खुलवाते हो, फॉर एग्जांपल आप कोई भी पैसा आप किसी छोटे बिजनेस से आप अर्न करते हो तो उसको रखते हो, ठीक है। आपकी जो सैलरी आती है उसके अंदर आती है सेविंग अकाउंट्स के अंदर। दूसरा क्या करता है, डिपॉजिट के अंदर आता है। दूसरा इसका फैक्टर है वो आपका क्या है, करंट अकाउंट। कोई भी आप बिजनेस करते हो, ठीक है, बड़े लेवल का बिजनेस है, मान लो ज़्यादा ट्रांजेक्शन हो रहा है, तो आप क्या करते हो, बिजनेस अकाउंट के लिए करंट अकाउंट आप ओपन कराते हो, ठीक है, फॉर द बिजनेस पर्पसेज, ठीक है। तो ये आपका बिजनेस पर्पस के लिए होगा। सी आपका देखिए मेन क्या है आपका, रिकरिंग डिपॉजिट, ठीक है। अब रिकरिंग डिपॉजिट क्या होता है, देखिए रिकरिंग डिपॉजिट क्या होता है, हमारे डिपॉजिट और saving for the future purpose, ठीक है। और इसमें जो आपका जो इंटरेस्ट होगा वो more than the saving account होता है, ठीक है। तो more than the saving account होगा आपका रिकरिंग डिपॉजिट के अंदर। और एक आपका जो सर्विस प्रोवाइड होती है वो आपकी क्या होती है डिपॉजिट के अंदर, वो होती है फिक्स्ड डिपॉजिट, ठीक है। तो फिक्स्ड डिपॉजिट और रिकरिंग डिपॉजिट में दोनों को डिफरेंट आपको पता होना चाहिए, ठीक है। आप देखते हैं देखिए लोन, अब कितने तरह के जो लोन होती है वो आपकी जो कोई बैंक होती है वो प्रोवाइड कराती है। देखिए आपने जब डिपॉजिट किया है तो वो लोन उसी पैसों से क्या करती है, वो लोन भी देती है और इंटरेस्ट वसूलती है, ताकि उसकी भी कुछ इनकम होती रहे बीच में, ठीक है। आप देखिए सबसे पहले कौन कौन से लोन, कौन कौन से टाइप्स ऑफ लोन हमारी प्रोवाइड करती है, वो वो है आपका फर्स्ट इज पर्सनल लोन, ठीक है। और देखिए V L that is vehicle loan भी देती है आपको, होम लोन भी देती है बैंक, ठीक है। एजुकेशन लोन, अगर आपको एजुकेशन लोन जैसे आपको कोई फीस भरनी है आपकी, कोई भी हायर स्टडीज़ के लिए है, आपके जो ग्रेजुएशन है पोस्ट ग्रेजुएशन के हैं, तो उसके लिए भी आपको लोन दिया जाता है, ठीक है। और उसके बाद देखिए एक टाइप ऑफ लोन आप देख सकते हैं ट्रैवलिंग लोन, ठीक है। तो ट्रैवलिंग लोन, तो ये सारे हमारे क्या हैं, कुछ टाइप्स ऑफ लोन है जो कि हमारी एक बैंक प्रोवाइड करती है, ठीक है। तो ये हमारे बेसिक क्या है फंक्शन जो कि प्रोवाइड करती है हमारी बैंकिंग, एक तो डिपॉजिट करना और लोन देना, ठीक है। अब जो डिपॉजिट से जितना भी इसका पैसा आया है उसी का यूज़ करती है ये लोन देने के लिए, और उससे जो इंटरेस्ट जो वसूलेगी उसको क्या करेगी, कुछ अमाउंट ऑफ हमारे सेविंग के लिए जैसे इंटरेस्ट दे रही है कुछ हमें दे देगी और कुछ अपने पास रख लेगी। तो यही तरीका है हमारे बैंकिंग का काम करने का, बेसिक फंडामेंटल काम करने का बैंकिंग सिस्टम का, ठीक है। तो ये तो हमारा क्या हुआ बेसिक जो फंक्शन है, जो वर्किंग है बैंकिंग सिस्टम की, काम कैसे करती है, ठीक है। अब बेसिकली देखते हैं, देखिए बैंकिंग सिस्टम के अंदर हम जो देखेंगे कि भाई कौन कौन सी चीज़ें हैं, कैसे कैसे हमारी बैंकिंग की शुरुआत हुई, क्या क्या चीज़ें हैं। देखिए तो बैंकिंग की सबसे पहले जो स्टार्ट के बारे में बात करते हैं, अगर बात करता हूं मैं इंडिया की, ठीक है। तो इंडिया का देखिए सेंट्रल बैंक हमारा कौन सा है, जिसको बोलते हैं RBI, reserve bank of India, ठीक है। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अगर बारे में बात करते हैं देखिए, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया क्या था आपका, जो इसकी हमारी जो आपका जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, इस जो हमारी क्या है central bank bank of the country भी बोलते हैं इसको। और the main purpose of the Reserve Bank of India क्या है आपकी, to separate the currency and credit from the government organisation. देखिए एक तो करेंसी का इसको आपको प्रोड्यूस करना और आपकी मॉनेटरी पॉलिसीज बनाना, ठीक है, बैंकर्स ऑफ द बैंक बोलते हैं इसको, और आपका क्या करता है फॉरेन एक्सचेंज को आपको मेंटेन करना। तो काफ़ी सारी जो फंक्शंस हैं वो सब परफॉर्म करता है आरबीआई हमारा, ठीक है। और आरबीआई के अंदर काफ़ी सारी चीज़ें हम अभी डिस्कस करेंगे, जैसे कैसे हमारे जो इन्फ्लेशन को कंट्रोल करता है, क्या क्या मॉनेटरी पॉलिसी होती हैं, ठीक है। इन सब चीज़ों को हमारा कौन रेगुलेट करता है, Reserve Bank of India regulate करता है, ठीक है। अब देखिए, अब बात करते हैं देखिए बैंकिंग सिस्टम के अंदर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अंदर क्या क्या चीज़ें हमारी आती हैं। देखिए सबसे पहले हमारा क्या हुआ, Reserve Bank of India RBI, और इसके अंडर हमारी क्या आती हैं आपके, देखिए schedule commercial banks, commercial banks, ठीक है। तो ये आती हैं आपकी आरबीआई के अंडर। और उसके बाद हमारी कौन कौन से होते हैं, शेड्यूल कोऑपरेटिव बैंक्स, ठीक है, कोऑपरेटिव बैंक्स, ठीक है। तो ये आपके आई, ठीक है।
और आरबीआई का अगर स्टैब्लिशमेंट के बारे में बात करता हूँ तो वो हुआ है अप्रैल 1935, ठीक है। ये आपके आरबीआई का एस्टेब्लिशमेंट डेट है। और फर्स्ट अगर कई बार पूछ लेते हैं first governor of of the RBI Reserve Bank of India. देखिए ये सब मैंने लास्ट वीडियो में ऑलरेडी डिस्कस किया था डेप्थ में कि आरबीआई की जो एस्टेब्लिशमेंट है, कैसे इसका जो इसको बनाया गया, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें ऑलरेडी हमने जो लास्ट वीडियो में डिस्कस की थी, उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। और देखिए अगर कई बार पूछ लेते हैं first governor of Reserve Bank of India, तो वो कौन से हमारे ओसबोर्न स्मिथ, ठीक है, ओसबोर्न स्मिथ, ये आपके क्या थे, first governor of Reserve Bank of India, ठीक है। तो देखिए आरबीआई के अंदर कौन कौन सी आती आती हैं आपके, एक तो आती है कॉमर्शियल बैंक और आपकी कोऑपरेटिव बैंक। और कॉमर्शियल बैंक को सब डिवाइड किया गया है देखिए पब्लिक सेक्टर बैंक के अंदर, पब्लिक सेक्टर बैंक्स, ठीक है। तो ये आपके आई पब्लिक सेक्टर बैंक्स, ठीक है। और उसके बाद देखिए आपके इसके अंदर आती हैं पब्लिक सेक्टर बैंक के बाद इसके अंदर हम देखते हैं कौन कौन सी बैंक है पब्लिक सेक्टर बैंक के अंदर। देखिए नेशनलाइज्ड बैंक होती हैं इसके अंदर, नेशनलाइज्ड बैंक्स, ठीक है। और उसके बाद देखिए आप देखते हैं SBI and its associates, जितने भी एसबीआई के एसोसिएट हैं, जैसे स्टेट बैंक ऑफ पटियाला है, स्टेट बैंक ऑफ हैदराबाद है, तो काफ़ी सारी बात में भी डिस्कस करेंगे कौन कौन सी चीज़ों को अभी मर्ज करके क्या कर दिया गया है, एक ही एक ही बैंक के अंदर मर्ज कर दिया गया है, ठीक है। और एसबीआई की जितने भी यूनिट्स हैं वो हमारी पब्लिक सेक्टर बैंक के अंदर आएंगे। आईडीबीआई बैंक है, ठीक है, तो इसका एग्जाम्पल आप ले सकते हो। भारतीय महिला बैंक है, ठीक है, भारतीय महिला बैंक, ठीक है। आप जितने भी स्टूडेंट इसको देख रहे हैं आपको बताना है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, ठीक है। हेडक्वार्टर बैंकों के कई बार पूछ लेते हैं और इनके जो आपके जो मैनेजिंग डायरेक्टर है उनका भी काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। इसके बाद कॉमर्शियल बैंक को जो सब डिवाइड किया जाता है वो आपके जाता है प्राइवेट सेक्टर बैंक, ठीक है, private sector banks, private sector banks जिसके अंदर हमारे कौन कौन से आते हैं, देखिए देखिए ओल्ड प्राइवेट बैंक्स और आपके न्यू प्राइवेट बैंक जितने भी बाद में खुले हुए हैं तो सारे इसमें आते हैं। और इसके बाद आता है देखिए इसमें फॉरेन बैंक्स, जितने भी फॉरेन बैंक्स हमारे इन कंट्री के अंदर खोले गए हैं वो सब कॉमर्शियल बैंक के अंदर हमारे आएंगे। और जो रीजनल रूरल बैंक है जिसका आपका हेडक्वार्टर कहाँ होता है, स्टेट के कैपिटल के अंदर, ठीक है। तो ये सारे हमारे जो इंक्लूड किए जाते हैं कॉमर्शियल बैंक के अंदर, जो किसके अंदर रेगुलेट होते हैं आपके रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अंदर आते हैं सारे। कोऑपरेटिव बैंक में देखिए हमारे आते हैं शेड्यूल्ड अर्बन बैंक एक तो आपके, ठीक है, शेड्यूल्ड अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स, और दूसरे इसके अंदर आते हैं आपके शेड्यूल्ड स्टेट कोऑपरेटिव बैंक्स, ठीक है। तो ये सारे हमारे किसके अंडर आएंगे, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अंदर आएंगे। तो आपको बस क्या है, क्या चीज़ याद रखनी है आरबीआई के बारे में और बैंकिंग जो वर्किंग के बारे में। वर्किंग क्या देखिए बात हुआ कि वर्किंग का कैसे है, डिपॉजिट करना और उसी डिपॉजिट से लोन देता है और इंटरेस्ट वसूलता है, ठीक है। ये तो हमारी बेसिक वर्किंग हुई। क्या क्या जो फंक्शंस होते हैं देखिए हमारे, तो देखिए इतने टाइप के अकाउंट्स खुलवाता है आपके, सेविंग अकाउंट है, करंट अकाउंट है, रिकरिंग डिपॉजिट, फिक्स्ड डिपॉजिट, और ये टाइप्स ऑफ हमारे क्या हैं, लोन्स हैं, ठीक है।
और फिर आपके बात करते हैं आरबीआई के स्टेब्लिशमेंट के बारे में, अप्रैल 1935। तो इसके ऊपर बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है कि आपका स्टेब्लिश्ड ईयर कौन सा है और फर्स्ट गवर्नर कौन से हैं, ठीक है। और करंट में आपके जो आरबीआई गवर्नर है वो कौन है आपके, शक्तिकांत दास, ठीक है। ये आपके जो करंट आरबीआई गवर्नर हैं। तो आपको कमेंट्स में मुझे बताना है कि अभी जो आरबीआई गवर्नर हैं आपके, तो ये कौन से नंबर के गवर्नर हैं, ठीक है। तो ये आपको आंसर बताना है मुझे कमेंट्स के अंदर, ठीक है। तो ये देखिए हुआ बैंकिंग का सिस्टम के बारे में और बैंकिंग काम कैसे करता है हमारे इंडिया के अंदर, ठीक है। अब देखिए, अब कुछ टर्म्स होती हैं देखिए करेंसी के बारे में। देखिए आरबीआई हमारा जो आरबीआई का मॉनेटरी पॉलिसीज बनाने के साथ साथ काफ़ी सारे काम करता है, जैसे करेंसी को बनाना, करेंसी को फ्लो कराना। अब करेंसी का जो फ्लो होने के बाद बहुत सारी जो सिचुएशंस होती हैं हमारी, बहुत सारी टर्म्स होती हैं जो हमारी क्या होती हैं मार्केट के अंदर जो फैली हुई होती हैं, ठीक है। अब उनके बारे में डिस्कस करते हैं। देखिए करेंसी रिलेटेड जो टर्म होती है, पहली टर्म आती है इन्फ्लेशन और डिवैल्यूएशन और रिसेशन, ठीक है। तो ये सारी टर्म्स है क्या, इनके बारे में डिटेल में देखते हैं। देखिए सबसे पहले क्वेश्चन आता है आपका इन्फ्लेशन, ठीक है। हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे इन्फ्लेशन के बारे में। इन्फ्लेशन क्या है, इन्फ्लेशन एक्चुअल में होता क्यों है, देखिए। और इन्फ्लेशन को हिंदी में क्या बोलते हैं आपको, मुद्रास्फीति, ठीक है। इन्फ्लेशन को हिंदी में क्या बोलते हैं इसको, मुद्रास्फीति, ठीक है। Inflation is also known as, ये आपकी हो जाएगी मुद्रास्फीति, ठीक है। अब देखिए इन्फ्लेशन क्या है, इन्फ्लेशन एक ऐसी कंडीशन है जब मार्केट के अंदर देखिए क्या हो, वैल्यू ऑफ द करेंसी हमारी क्या हो जाए, बहुत ज़्यादा गिर जाए, ठीक है। जब पैसे की हमारी जो मार्केट में जो वैल्यू है वो डिक्रीज हो जाए और जो कॉस्ट है हमारे जितने भी जो गुड्स एंड सर्विसेज का वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन को क्या बोलते हैं, इन्फ्लेशन बोलते हैं, ठीक है। अब ये चीज़ होगी कब और कैसे होगी ये चीज़ देखते हैं। देखिए when the value of currency, ठीक है, वैल्यू ऑफ करेंसी क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, ठीक है। और गुड्स एंड सर्विसेज का प्राइस क्या हो जाए, गुड्स एंड सर्विसेज जितनी भी आपकी सेवाएं हैं और जितने भी आपके जो प्रोडक्ट जो प्रोड्यूस हो रहे हैं आपके कंट्री के अंदर, वो क्या हो जाएं, वस्तु की कीमत क्या हो जाए आपकी इंक्रीज होने लगे, ठीक है। तो ये हमारी जो कंडीशन होती है ये आपकी कंडीशन कहलाती है इन्फ्लेशन। अब इन्फ्लेशन ये होता क्यों है, क्या क्या इसके जो मेन मेन रीजन है इसके बारे में देखते हैं। देखिए अब इसके रीजंस देखने से पहले आपको सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं what is the value, what is the inflation, inflation के अंदर क्या क्या चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए inflation is the condition at which value of the currency will decrease and the goods and services of the price will be increase. अब देखिए value of the currency, value का मतलब क्या है, आपके बोले आपको ये देखो कि सौ रुपये का नोट अस्सी में चलेगा, देखिए वो बात नहीं है। वैल्यू वैल्यू का मतलब क्या है कि मार्केट के अंदर पैसा बहुत ज़्यादा हो जाए, ठीक है। मार्केट के अंदर जो अगर आपका आरबीआई है, जो आपके जो करेंसी की जो आपकी जो जो फ्लो करा रही है, जो अब मान लो आपको करेंसी का अगर एक हज़ार करोड़ करेंसी है, ठीक है, जो वैल्यू है आपका एक हज़ार करोड़ करेंसी ईयरली हमें क्या करनी है, मार्केट के अंदर फ्लो होनी चाहिए, बट उसका वैल्यू डबल कर दिया गया या फिर थ्री टाइम कर दिया गया, तो मार्केट के अंदर पैसा बहुत ज़्यादा हो जाएगा। अगर मान लो तो उसकी वैल्यू कम हो जाएगी मार्केट में अंदर पैसे की, और जो गुड्स एंड सर्विसेज का प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। अब ये देखिए होगा कैसे, इसको कनेक्ट करते हैं। सबसे पहले सबसे पहले देखते हैं, देखिए मेन कॉजेज क्या हैं, कॉजेज ऑफ इन्फ्लेशन। अब इन्फ्लेशन होगा कैसे, देखिए अगर फर्स्ट हमारा मेन कॉज है प्रिंटिंग टू मच मनी, ठीक है, प्रिंटिंग टू मच मनी, अगर बहुत ज़्यादा पैसे को अगर प्रिंट करके जो मार्केट में अगर हमारा फ्लो करा दिया तो लिक्विडिटी क्या होगी, बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, और लिक्विडिटी बढ़ने की वजह से मार्केट के अंदर पैसा बहुत ज़्यादा हो जाएगा, और अल्टीमेटली क्या होगा, जब पैसे की वैल्यू बहुत ज़्यादा हमारी गिरेगी तो गुड्स एंड सर्विसेज का प्राइस बढ़ेगा, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा जो ड्रॉबैक होगा उन लोगों के लिए जिनकी हमारी क्या है, सैलरी फिक्स सैलरी है, ठीक है। तो फिक्स सैलरी वालों के लिए क्या होगा, जो गुड्स एंड सर्विसेज को खरीदना बहुत मुश्किल हो जाएगा, और अल्टीमेटली क्या होगा कि जो हमारे जितने भी आपके जो मैन्युफैक्चरर हैं, जो इसको सेल कर रहे हैं, तो उनको क्या होगा, बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने लगेगा, because goods and services की प्राइस तो बहुत ज़्यादा है। That means जो प्रोड्यूसर्स हैं, मैन्युफैक्चरर हैं, उनके लिए क्या है, ये कंडीशन बेनिफिशियल है। बट बात करते हैं देखिए आपके जो भी लेंडर्स हैं तो उनके लिए क्या हो जाएगी, ये बहुत ही जो डिफिकल्ट सिचुएशन क्रिएट हो जाएगी, ठीक है। सेकंड इसका मेन कॉज है इंक्रीज इन प्रोडक्शन कॉस्ट। अगर प्रोडक्शन कॉस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो मार्केट के अंदर क्या होगा, value of currency will be decrease और गुड्स एंड सर्विसेज का प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो ये एक मेजर रीजन है आपका इन्फ्लेशन या मुद्रास्फीति का, ठीक है। थर्ड रीजन क्या है आपका, टैक्स राइजेस। अगर टैक्स की अगर अमाउंट बहुत ज़्यादा बढ़ दी जाए, ठीक है, तो हमारा क्या हो जाएगा, रिवेन्यू बहुत जनरेट हो जाएगा आपके गवर्नमेंट के पास, और उससे क्या होगा, वैल्यू ऑफ करेंसी हमारी क्या होगी, डिक्रीज हो जाएगी, क्योंकि लिक्विडिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी मार्केट के अंदर करेंसी की, ठीक है। तो ये हमारे कुछ बेसिकली क्या है, हमारे रीजंस हैं जाके इन्फ्लेशन के। आप इन्फ्लेशन को देखिए कंट्रोल कौन करता है, हमारे जो reserve bank of India control करती है, ताकि वो क्या क्या चीज़ों पे मॉनिटर करती है कि टैक्स रेट को एक को रिवाइज करे, ठीक है, मॉनेटरी पॉलिसीज बनाती है, और आपके देखिए लिक्विडिटी मेंटेन रखती है, मार्केट में कितना पैसा जाना चाहिए, कितनी पैसा प्रिंट होना चाहिए, वो सारी चीज़ों को कंट्रोल करती है हमारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। तो ये जो कंडीशन होती है उसको बोलते हैं इन्फ्लेशन, और इस पर काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जाता है। क्वेश्चन आता है कि भाई इन्फ्लेशन के अंदर होता क्या है, ठीक है। सबसे पहले आपको यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि what is the condition of inflation, value of the currency will decrease and goods and services की जो प्राइस हो जाता है वो क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। ये कंडीशंस आपकी क्या है, आपकी इन्फ्लेशन की कंडीशन है। अब देखिए, अब इसके बाद जो कंडीशन आती है, दूसरे वैल्यू आती है डिफ्लेशन। अब डिफ्लेशन क्या है, जस्ट अपोजिट क्या है आपका, अपोजिट है आपका किसका, इन्फ्लेशन का। इन्फ्लेशन का अपोजिट हो जाता है डिफ्लेशन। अब डिफ्लेशन के अंदर देखिए क्या होगा, डिफ्लेशन आपका सेकंड टर्म है डिफ्लेशन, ठीक है। इसके अंदर देखिए क्या हुआ, जब मार्केट के अंदर जो करेंसी है, ठीक है, करेंसी का वैल्यू बहुत ज़्यादा क्या हो जाए, इंक्रीज हो जाए, मतलब वैल्यू की वैल्यू बहुत ज़्यादा बढ़ेगा। अब वैल्यू कब ज़्यादा बढ़ेगा, जब हमारे क्या होगा, कंट्री के अंदर लिक्विडिटी, लिक्विडिटी का मतलब क्या है, तरलता, ठीक है, तरलता, या फिर बात करें फ्लो, ठीक है, इसका जो मेन कॉज क्या है, कॉज है ये फ्लो क्या हो जाए मार्केट में बहुत ज़्यादा क्या हो जाए, डिक्रीज हो जाए, ठीक है, मार्केट के अंदर पैसा है ही नहीं, तो उसकी वजह से क्या होगा, मुद्रा की जो कीमत है वो ज़्यादा बढ़ जाएगी और जो हमारे गुड्स एंड सर्विसेज की कॉस्ट क्या होगी, गुड्स की आपकी cost and service cost, services cost will be decrease, ठीक है। अब जब ये वाली कंडीशन आएगी तो इस कंडीशन को क्या बोलते हैं, डिफ्लेशन बोलते हैं, ठीक है। तो कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है what is the basic difference between the inflation and deflation. तो डिफ्लेशन में क्या होता है, आपकी करेंसी वैल्यू की जो वैल्यू ऑफ द करेंसी है हमारी वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और इन्फ्लेशन की वैल्यू हमारी क्या हो जाती है, घट जाती है। तो ये दोनों कंडीशन हमारी क्या है, इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन के बारे में, ठीक है। इसके बाद देखिए देखते हैं हमारी अब दोनों चीज़ें एसोसिएट कैसे हैं, ये सब चीज़ें देखिए। और थर्ड टर्म हम डिस्कस करते हैं, थर्ड टर्म इज डीवैल्यूएशन। अब डीवैल्यूएशन क्या होता है, देखिए डीवैल्यूएशन कौन सी टर्म है, जब हमारा क्या होता है, जब कोई कंट्री, ठीक है, अपने जो करेंसी नोट्स की, अपने जो करेंसी की जो आपका वैल्यू ऑफ करेंसी है अपने मन से क्या कर दे, रिड्यूस कर दे, ठीक है, टू प्रमोट द एक्सपोर्ट, ठीक है। एक्सपोर्ट को प्रमोट करने के लिए कोई करेंसी की जो हमारी कोई कंट्री होती है अपनी जो करेंसी की वैल्यू खुद से क्या करे, वो आपको वैल्यू नीचे कर दे, वैल्यू गिरा दे, ठीक है। अब वो वैल्यू कैसे गिराएगी, मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा पैसा वो फैला देगी, ठीक है। मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा क्या हो जाएगा, पैसे को रिलीज़ कर दिया जाएगा, आपका जो बहुत ज़्यादा आपकी प्रिंटिंग होगी, जिससे क्या होगा, मार्केट में पैसा बहुत ज़्यादा हो जाएगा और वैल्यू will be decrease currency की और आपका इन्फ्लेशन का जो कंडीशन क्रिएट हो जाएगी। और इससे बेनिफिट क्या मिलेगा, उसको एक्सपोर्ट बहुत ज़्यादा प्रमोट होगा। अब एक्सपोर्ट प्रमोट कैसा होगा वो देखते हैं। देखिए अगर मान लो आपको कि देखिए आप अगर मान लो आपको जो कोई चीज़ खरीदने के लिए टेन डॉलर पे करने हैं, ठीक है, और टेन डॉलर को मान लो आपके पास क्या है, आपका जो अभी पैसे की वैल्यू है आपकी क्या है, सेवेंटी रुपीज़ है, तो टेन डॉलर पे का जो अगर आपने प्रोडक्ट खरीदा है तो आपको उस पर कितना रुपीज़ देना पड़ेगा, आपको उस पर देने पड़ेंगे सेवन हंड्रेड रुपीज़। बट मार्केट के अंदर क्या होता है, बहुत ज़्यादा मार्केट के अंदर पैसा की लिक्विडिटी बढ़ जाती है, तो पैसे की हमारी अपनी करेंसी की वैल्यू गिरना, करेंसी की वैल्यू का मतलब है अगर मान लो वन डॉलर की वैल्यू सेवेंटी है तो टेन डॉलर की चीज़ के लिए क्या करेगा आप सेवेंटी रुपीज़ पे करोगे, ठीक है। बट वैल्यू अगर डिक्रीज हो चुकी है, आपका इन्फ्लेशन चल रहा है, तो हमारी वन डॉलर की वैल्यू कितनी हो चुकी है, मान लो फोर्टी रुपीज़ हो चुकी है, तो वही टेन डॉलर की जो आपको जो गुड्स खरीदोगे तो उसके लिए आपको फोर हंड्रेड रुपीज़ पे करने पड़ेंगे, ठीक है। दैट मीन्स क्या है, हमारा वैल्यू क्या है, हमारी एक्सपोर्ट क्या है, हमारा बहुत ज़्यादा क्या हो चुका है, हमारा क्या हो चुका है, एक्सपोर्ट हमारा क्या हो चुका है, सस्ता हो चुका है, ठीक है। और बात करते हैं, अगर बात करते हैं इंपोर्ट के लिए, तो इंपोर्ट के लिए देखिए क्या होगा, हमारा इंपोर्ट हमें बहुत ज़्यादा देना पड़ेगा, ठीक है। जब तो ऐसी कंडीशन को क्या बोलते हैं हम, क्या बोलते हैं, डीवैल्यूएशन, ठीक है। तो हमारा अगर बात करते हैं फॉर एक्सपोर्ट प्रमोशन के लिए डीवैल्यूएशन करते हैं, जब कोई भी गवर्नमेंट खुद पैसे की वैल्यू को क्या कर दे, रिड्यूस कर दे बाय इंक्रीजिंग द लिक्विडिटी, और मार्केट के अंदर जो पैसे की वैल्यू क्या है बहुत ज़्यादा रिड्यूस होने लगती है, ठीक है। और बात करते हैं देखिए इंपोर्ट, अब इंपोर्ट का मतलब है किसी भी चीज़ को करेंसी आपके किसी कंट्री के अंदर मंगाना, उसको इंपोर्ट बोलते हैं। और एक्सपोर्ट का मतलब क्या होता है, अभी कोई भी आपका गुड्स एंड सर्विसेज को किसी कंट्री को देना, ठीक है। तो इंपोर्ट कराते हैं तो उस कंट्री को हमें पैसा देना पड़ता है, और एक्सपोर्ट कराते हैं तो उस कंट्री से हमें पैसा मिलता है, ठीक है। तो एक्सपोर्ट को क्या बोलते हैं, हम हमेशा क्या करते हैं जब जीडीपी कैलकुलेट करते हैं, जब मैंने बताया था एक्सपोर्ट को पॉजिटिव लेते हैं और इम्पोर्ट को क्या लेते हैं हम, नेगेटिव लेते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमने ऑलरेडी डिस्कस करी थी बहुत डिटेल के अंदर, वैल्यू ऑफ टैक्सेस सिस्टम को देखा था, जीएसटी देखा था, वैट टैक्स देखा था, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। आप देखिए बात करते हैं हमारी बैंकिंग के कुछ हमारे टर्म्स होते हैं, जैसे आपके बात करते हैं रेट के बारे में। देखिए अब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बारे में देखिए, रिजर्व बैंक इंडिया कुछ काम करता है देखिए आप छोटे बैंकों के साथ, तो उसके चीज़ों को देखें। देखिए फर्स्ट टर्म हम डिनोट करते हैं, फर्स्ट इज रेट, ठीक है। रेट का मतलब क्या होता है, दर, कि किस आपने रेट से कोई पैसा किसी को दिया है। तो आपको कई बार पूछा जाता है what is the bank rate, ठीक है। तो बैंक रेट क्या है, एक वो वैल्यू, वो दर जिस रेट से आपने जो आरबीआई ने हमारा जो लोन दिया है आपके छोटे बैंकों को, ठीक है। The rate at which, the rate at which the loan is granted to the small banks, ठीक है। जब बैंक कोई भी आपके जो एक बैंक होता है, मान लो एक्स बैंक है, ठीक है, और ये आपकी आरबीआई है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, इससे लोन ले रही है, ठीक है, तो कुछ परसेंटेज क्या लगेगा इस पे, रेट से इंटरेस्ट लगेगा, तो इस रेट को क्या बोलते हैं, बैंक रेट, ठीक है। तो जिस रेट से आपका कोई भी छोटा बैंक लोन ले रहा है आपके आरबीआई से, तो इसको बोलते हैं बैंक रेट, ठीक है। नेक्स्ट टर्म कई बार पूछते हैं, देखिए रेपो रेट क्या होता है, ठीक है, रेपो रेट। तो रेपो रेट क्या होता है, मान लो आरबीआई है, मान लो आरबीआई ये हो गया आरबीआई, और ये कोई हमारा कोई बैंक है वाई, ठीक है। अब कोई वाई बैंक लोन ले रहा है हमारे आरबीआई से, ठीक है, तो इंटरेस्ट रेट हमारी क्या हो जाती है, बहुत ज़्यादा हाई रखते हैं, और शॉर्ट टर्म के लिए कोई लोन लिया जा रहा है, ठीक है, तो इस टाइम अगर ठीक है, जो आपका जो रेट लिया जाएगा उसको बोलते हैं रेपो रेट। मतलब क्या है रेपो रेट की डेफिनेशन बोलूँ, the rate at which loan is granted for short time at high interest, this type of interest is called as repo rate, ठीक है। मतलब कम समय के लिए आरबीआई जब लोन देता है बैंक को, ठीक है, और जो इंटरेस्ट रेट होती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है, तो उस टाइप के रेट को क्या बोलते हैं, उस टाइप की दर को बोलते हैं रेपो रेट, ठीक है। तो ये आपका देखिए कॉन्सेप्ट हुआ रेपो रेट के बारे में और बैंक रेट के बारे में। और देखिए अगर बात करते हैं रेपो रेट क्या करता है, देखिए रेपो रेट की वजह से क्या होती है, मार्केट के अंदर क्या होती है, लिक्विडिटी इंक्रीज होती है। मतलब जैसे आप जब जितना ज़्यादा पैसा हमारा कोई बैंक लेगा कम टाइम के लिए आरबीआई से, तो क्या करेगा वो पैसे वो अपना कंज्यूमर्स को देगा, अपने जितने भी डिपॉजिटर हैं, जितने भी लोन लेने वाले हैं। और लोन लेने वालों के पास जब पैसे की वैल्यू बहुत ज़्यादा मार्केट के अंदर आ जाएगी, वो इन्वेस्ट करेंगे, तो क्या होगी, लिक्विडिटी मार्केट के अंदर बढ़ जाएगी, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछा जाता है who govern the market liquidity, inflation को कौन गवर्न करता है? देखिए रेपो रेट। तो रेपो रेट जितनी ज़्यादा हमारी, जिस रेपो रेट से हमारा कोई बैंक लेगा, तो रेपो रेट जितना ज़्यादा हमारा रहेगा उसी हिसाब से क्या करेगा बैंक, क्या करेगा अपने कस्टमर्स को अपना जो पैसे को प्रोवाइड कराएगा और उससे हमारी जो मार्केट के अंदर लिक्विडिटी बढ़ जाएगी, ठीक है। थर्ड टर्म होती है आपकी, थर्ड टर्म होती है देखिए रिवर्स रेपो रेट, ठीक है, रिवर्स रेपो रेट। अब ये रिवर्स रेपो रेट क्या होती है? देखिए रिवर्स रेपो रेट होती है जब पैसा ज़्यादा हो जाए मार्केट में, ठीक है। जब हमारा क्या करता है, जब बैंक लालच देता है हमारे लोगों को कि पैसा जमा करा दें, बहुत ज़्यादा पैसा जमा करा दें, और उस पैसे को वो आरबीआई में जमा करा देता है, ठीक है। जैसे कई बार आपने देखा होगा कि स्मॉल बैंक नई नई स्कीम लगाती हैं कि भाई आप पैसा हमारे जो बैंक अकाउंट के अंदर सेविंग अकाउंट है या फिर आपका जो एफडी है या आपके रिकरिंग डिपॉजिट है कि आप हमारे बैंक में जमा कराइए, आपको ऑफर्स देते हैं। तो एक्चुअल में क्या करते हैं, जब कोई भी बैंक आप डिपॉजिटर से पैसे लेने के बाद उसको आरबीआई में डिपॉजिट करा देती है और उसके बाद क्या करता है, उसके जो बाद जो उसे इंटरेस्ट मिलता है, ठीक है, आरबीआई में जमा करा देती है और उस पैसे को आरबीआई में जमा कराने के बाद उससे जो हमारा जो इंटरेस्ट मिलता है उसको यूज़ करती है, ठीक है। तो इस प्रोसेस से क्या होता है, देखिए मार्केट के अंदर डिपॉजिटर के पास क्या होगा, पैसा चला जाएगा और वो वापस कहाँ चला जाता है, वो आरबीआई के अंदर। तो इस कंडीशन से क्रिएट होती है हमारी कौन सी, विड्रॉ ऑफ लिक्विडिटी, ठीक है, यानी कि डिफ्लेशन क्रिएट होता है, ठीक है। आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा what is the value of deflation, what is the meaning of inflation. और इन्फ्लेशन को कौन बढ़ाता है, देखिए रेपो रेट, और आपका जो अब जो रिवर्स रेपो रेट है वो कौन गवर्न करता है, आपका डिफ्लेशन को गवर्न करता है, ठीक है। तो ये आपके बेसिक फंडामेंटल डिफरेंस हुए देखिए आपके इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन के बारे में। अब देखते हैं देखिए बैंकिंग डेवलपमेंट कि कैसे कैसे बैंकिंग की शुरुआत हुई और कौन कौन सी चीज़ें हमने स्टार्ट करी गई बैंकिंग से, और ठीक है कब से हमारा जो बैंकिंग जो हमारे सिस्टम है वो आपका जो आपके पिक्चर में आया, ठीक है। तो देखते हैं देखिए, और एक छोटा सा टर्म और डिस्कस कर लेते हैं। देखिए मंदी, आपने सुना होगा कि रिसेशन क्या है, रिसेशन के बारे में पूछा होगा कई बार कि भाई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं, मंदी का दौर आ गया है। देखिए तो मंदी क्या होता है, देखिए जब, जब हमारा क्या हुआ है बहुत ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट हो जाए, ठीक है, ड्यू टू अनएक्सपेक्टेड अनएम्प्लॉयमेंट, और अनएक्सपेक्टेड अनएम्प्लॉयमेंट होगी तो लोगों के पास पैसा नहीं होगा, और लोगों के पास पैसा नहीं है तो क्या होगा हमारा लैक ऑफ डिमांड, ठीक है। मतलब क्या होगा, चीज़ों की जो डिमांड है वो क्या होगी, सडनली रिड्यूस होने लगेगी। और अगर डिमांड किसी चीज़ की रिड्यूस होती है दैट मीन्स क्या होगा, डिमांड रिड्यूस का मीनिंग क्या है हमारा, जो सेल है, देखिए सेल है आपके प्रोडक्ट एंड सर्विसेज की, वो क्या हो जाएगी, वो रिड्यूस हो जाएगी। और अगर सेल हमारी रिड्यूस होगी तो अल्टीमेटली क्या होगा, प्रोडक्शन हमारा क्या होगा, किसी चीज़ का ठप पड़ जाएगा और अगेन क्या होगी, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ती जाएगी। तो इस कंडीशन को क्या बोलते हैं हम, इस कंडीशन को बोलते हैं रिसेशन, यानी कि मंदी। मार्केट के अंदर जो हमारा प्रोडक्ट है वो सेल नहीं हो रहा है, ठीक है, लैक ऑफ डिमांड है, गुड्स आर नॉट सोल्ड, और हमारे बहुत ज़्यादा लॉसेज में जा रही है इंडस्ट्रीज़, तो इसी चीज़ को मंदी बोलते हैं। और हमारी एक बार आई भी हुई थी, आपको बताना है कि कमेंट्स में ये कब आई थी, जब काफ़ी सारे लोगों की जॉब भी गई थी, जो आपके बात करते हैं फॉरेन कंट्री में काफ़ी जो लोग काम कर रहे थे, ठीक है। और बात करते हैं देखिए, और मैं अगर कंट्री का नाम बताऊं तो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में ये आई थी। आपको ईयर बताना है कौन से ईयर के अंदर ये मंदी आई थी, ठीक है। तो इकोनॉमिक क्राइसिस बोलते हैं और इसको रिसेशन बोलते हैं, ठीक है, यानी कि आर्थिक संकट। तो ये हमारा देखिए टर्म्स हुई जो कि इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कई बार पूछ ली जाती हैं, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट देखते हैं हमारा कि कौन कौन से जो बैंकिंग टर्म्स हैं वो ये कैसे कैसे हमारी पिक्चर में आई ये चीज़ें, ठीक है। अब देखिए बैंकिंग डेवलपमेंट, कैसे हमारी बैंकिंग डेवलपमेंट हुआ। देखिए 1770 से हम स्टार्ट करते हैं। देखिए 1770 में क्या हुआ कि जब हमारे क्या था, दो हमारे जो अलेक्जेंडर की कंपनी थी हमारी द अलेक्जेंडर कंपनी, ठीक है, बैंक ऑफ हिंदुस्तान जिसको बोला गया, आपको क्या है पहला जो यूरोपियन मॉडल पर बेस्ड हमारा क्या था बैंक था। तो 1770 से स्टार्ट हुई, जिसको बोला गया हमारा द अलेक्जेंडर एंड कंपनी, ठीक है। तो इसने क्या करा, हमारा ये फर्स्ट यूरोपियन मॉडल बेस्ड हमारा बैंक था, ठीक है। और इसके बाद क्या हुआ देखिए 1806, 1806 से लेके 1860, यानी ये वो वाला काल है जब हमारे क्या, ये सब मैं इंडिया के, के बारे में बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो 1806 से लेकर 1860 इस टाइम पे क्या था, हमारे ब्रिटिश रूल था इंडिया के अंदर। तो यहाँ पर क्या थी हमारी जो प्रेसिडेंसी थी, तीन प्रेसिडेंसी थी। एक तो आपकी 1806 में थी आपकी बैंक ऑफ बंगाल, ठीक है, बैंक ऑफ बंगाल, और आपकी थी 1840, ये थी आपकी बैंक ऑफ बॉम्बे, ठीक है, बैंक ऑफ बॉम्बे। और थर्ड वन हमारी थी 1843 बैंक ऑफ मद्रास, ठीक है। तो ये तीन जो प्रेसिडेंसी थी हमारी, इन तीनों को मर्ज करके हमारी क्या प्रेसिडेंसी मर्ज करने के बाद एक बैंक बनाई गई, इसको मर्ज करने के बाद आगे जाके क्या बोला गया, देखिए इसको बोला गया इंपीरियल बैंक बनाया गया, ठीक है, Imperial Bank of India, Imperial Bank of India, ठीक है। और ये इसकी जो बात करते हैं तो उसकी स्टैब्लिशमेंट ईयर क्या है, 1921। तो कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं what is the establishment year of Imperial Bank of India, 1921। और इसी इंपीरियल बैंक को देखिए बाद में क्या कर दिया गया, नाम बदल के 1955 में, ठीक है, इसका नाम बदल के इसको इसका नेशनलाइजेशन कर दिया गया और इसको बना दिया गया आपका SBI, State Bank of India, ठीक है।
इसको क्या कर दिया गया, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया बनाया गया। तो ये आपको पता होना चाहिए basically State Bank of India, ये आपको कई बार नहीं पूछते, बट आपको क्या है ये वाला ईयर पता होना चाहिए कौन कौन सी प्रेसिडेंसी से मिलके आपको स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की फॉर्मेशन हुई है। तो कौन कौन सी आपकी बैंक ऑफ बंगाल है आपका 1840 में, बैंक ऑफ बॉम्बे और बैंक ऑफ मद्रास, इन तीनों को मिलाने के बाद हमारा इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया बनाया गया। और इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया को 1921 में बनाया गया था और जिसका 1955 में इसका राष्ट्रीयकरण यानी कि नेशनलाइजेशन करके इसको स्टेट बैंक ऑफ इंडिया नाम दिया गया और उसके बाद ये आज भी चर्चा में है, ठीक है। तो ये इतनी बात हुई एसबीआई के बारे में, ठीक है। इसके बाद देखिए देखते हैं 1935। तो 1935 के अंदर हमारा बैंक कौन सा आया पिक्चर में, वो आया आपका रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, जिसको आप क्या बोलते हैं, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। इसकी जो स्थापना हुई, इसकी जो आपके बात करते हैं एस्टेब्लिश्ड ईयर, वो क्या है 1935, ठीक है। और 1949 के अंदर इसका क्या कर दिया गया, नेशनलाइजेशन कर दिया गया, ठीक है। 1949 में इसका जो नेशनलाइजेशन यानी कि राष्ट्रीयकरण कर दिया गया। और अगर देखिए इसकी जो बात करते हैं, इसकी जो फंक्शंस क्या क्या हैं, इसको मैंने 50 बार डिस्कस किया है आपके पास। फंक्शंस क्या हैं, देखिए बैंकिंग पॉलिसीज़ बनाना, ठीक है, बैंकर्स ऑफ बैंक बोलते हैं इसके, और मॉनेटरी पॉलिसी बनाना, करेंसी नोट को आपको रेगुलेट करना, मार्केट के अंदर आपका लिक्विडिटी ऑफ द मेंटेन करना, ठीक है, इन्फ्लेशन डिफ्लेशन, ये सारी चीज़ें हमारी सब लिंक्ड हैं आपकी करेंसी से, जो कि हमने अभी डिस्कस करी है। सब चीज़ों का क्या करता है ये, रेगुलेट और कंट्रोल करता है, ठीक है। तो यह हुआ आपका, ठीक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया 1935। और इसके बाद क्या हुआ देखिए 1969 के अंदर, तो ये हमारा क्या हुआ, जो 14 हमारे जितने भी बड़े बैंक थे, ठीक है, जितने भी 14 जो आपके लार्ज बैंक थे, इनको क्या कर दिया गया, नेशनलाइज कर दिया गया, ठीक है। और नेशनलाइज करने के बाद 1969 में एक हमारे क्या हुआ, एक प्रॉपर बैंकिंग सिस्टम बनाया गया ताकि ये अच्छे से रेगुलेट कर पाएँ और लोगों को एक अच्छे से लेके सबको अच्छी सर्विस प्रोवाइड की जा सके, ठीक है। तो ये हुआ हमारा 1969 के अंदर 14 बैंकों को नेशनलाइजेशन, ठीक है। और उसके बाद देखिए 1980, ये जब जितने भी मैं टर्म्स लिख रहा हूँ तो ये आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सारे एज इट इज़ क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। आपको शॉर्ट नोट में लिखना है कि ये टर्म हमारे क्या है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। और 1980 के अंदर 6 जो हमारे लार्ज बैंक थे, 6 लार्ज बैंक को क्या कर दिया गया, नेशनलाइज कर दिया गया, ठीक है, मतलब राष्ट्रीयकरण कर दिया गया, ठीक है। और 1993 के अंदर new bank of India, new bank of India, ठीक है, न्यू बैंक ऑफ इंडिया को क्या कर दिया गया, इसका मर्जर यानी कि विलय कर दिया गया पंजाब नेशनल बैंक के अंदर, ठीक है, पीएनबी के अंदर इसको क्या कर दिया गया, मर्ज कर दिया गया। अब अब आपको बताना है कि भाई इंडिया का जो हमारा सबसे जो पुराना बैंक है वो कौन सा बैंक है, क्या वो एसबीआई है, क्या वो हमारा पीएनबी है, या फिर क्या बात करते हैं, या फिर कोई और बैंक है, ठीक है। तो ये कमेंट्स में मुझे बताना है, ठीक है, आपको जितने भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हैं, ठीक है। और मैं बता देता हूँ जो पीएनबी है उसकी स्टेब्लिश्ड ईयर क्या थी, 1894, 1894 जो इसकी स्टेब्लिश्ड ईयर है Punjab National Bank of India की, ठीक है। आप देखते हैं देखिए, और 2013 के अंदर बात करते हैं देखिए, और मैंने 1991 के जो आपके जो बैंकिंग रिफॉर्म्स थे उसको डिस्कस किया था आपके फर्स्ट वीडियो के अंदर। तो जिन लोगों ने बैंकिंग रिफॉर्म्स के बारे में नहीं देखा है तो आप फर्स्ट वीडियो के अंदर देखिए कौन कौन से बैंकिंग रिफॉर्म थे उस टाइम पे जो लाए गए by finance minister Manmohan Singh, ठीक है। तो आपको ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वीडियो आपको देखनी ही देखनी है, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, ठीक है। और उसके बाद देखते देखिए 2013 के अंदर भारतीय महिला बैंक इसकी स्टेब्लिशमेंट हुई, ठीक है। तो ये हमारे कुछ बैंकिंग आपके डेवलपमेंट हैं, तो क्या क्या हमने देखिए अभी डिस्कस किया है कि क्या क्या हमारे बैंकिंग डेवलपमेंट हुए 1770 से लेके कौन कौन से बैंक हैं जो आपने ध्यान में रखने हैं जिससे आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया बनाया गया, ठीक है, Bank of Bengal, Bank of Bombay और Bank of Maharashtra, Bank of Madras, ठीक है। और इसका नाम दिया गया इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया 1921 में स्टेब्लिश हुआ और उसके बाद इसको 1955 के अंदर इसका नेशनलाइजेशन करके इसको एसबीआई में कन्वर्ट कर दिया गया, ठीक है। उसके बाद आपने देखना है कौन कौन से 14 बैंक्स थे जो आपके क्या कर दिए गए, नेशनलाइज हुए। 1980 के अंदर 6 बैंक को नेशनलाइज कर दिया गया और आपके 1995 के अंदर जो आपके जितने भी आपके बड़े बैंक थे इनको भी आपका नेशनलाइज करा गया, ठीक है। तो ये हमारा क्या है बैंकिंग डेवलपमेंट। आप देखते हैं देखिए कौन कौन से जो मेन मेन इंपॉर्टेंट आपके क्या है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स हैं। देखिए इन पे काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पूछे आते हैं। देखिए एक या दो क्वेश्चन आपको हर साल आता ही आता है। देखिए बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स, तो सबसे पहले बात करते हैं इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। देखिए इसी से मिलकर हमारा क्या बनाया गया था, इसको नेशनलाइज करने के बाद आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया बनाया था 1955 के अंदर। तो इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया था और जो हमारी कितनी प्रेसिडेंसी से मिलकर बना था, तीन प्रेसिडेंसी था, ठीक है। तो 1921 इसका स्टेब्लिश्ड ईयर है। हेडक्वार्टर कहाँ है इसके, मुंबई के अंदर। उसके बाद देखते हैं देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जिसको आप बोलते हैं आरबीआई यानी कि Central Bank of India, establishment आपकी ईयर है फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1935 और इसका हेडक्वार्टर है मुंबई के अंदर। Next is State Bank of India, तो इसका हमारा जो आपका जो एस्टेब्लिशमेंट ईयर है 1955 और ये हुआ था फर्स्ट जुलाई को, और ये किससे बना था आपका इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का जब नेशनलाइजेशन किया गया। हेडक्वार्टर है इसका मुंबई के अंदर। आईसीआईसीआई कई बार इसकी फुल फॉर्म पूछ लेते हैं। देखिए आईसीआई की फुल फॉर्म क्या है आपकी, Industrial Credit and Investment Corporation of India. Basically ये वीडियो हमारा क्या है, सभी बैंकिंग से रिलेटेड टॉपिक्स हैं और इसके टॉपिक क्या होते हैं बच्चों के मैक्सिमम गलत होते हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, बहुत ध्यान से वीडियो देखना है, हर टॉपिक को बहुत अच्छे से समझना है, शॉर्ट नोट बनाने हैं ताकि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए आप अच्छे से इसको रिवाइज कर पाओ। देखिए आईसीआई का आपका जो स्टेब्लिश्ड ईयर है 1955, हेडक्वार्टर है आपका मुंबई के अंदर। Life Insurance Corporation of India LIC सितंबर 1956 में एस्टेब्लिश हुआ था, हेडक्वार्टर है आपके मुंबई के अंदर। और देखिए अगला अगला है आपका IDBI Industrial Development Bank of India, headquarter है आपके मुंबई के अंदर, एस्टेब्लिश्ड ईयर जुलाई 1964।
देखिए अगला है जीआईसी जनरल इंश्योरेंस कंपनी। जितने भी जो अटपटे वर्ड हैं इनको आपको याद रखना है, ठीक है। इसके क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। जीआईसी क्या है? जनरल इंश्योरेंस कंपनी, नवंबर 1972 इसका एस्टेब्लिश्ड ईयर है, मुंबई इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। आरआरबी जितने भी हमारे रीजनल रूरल बैंक हैं, हमारे जितने भी रूरल एरिया उनके डेवलपमेंट के लिए इनको आपका लोन और बाकी सब फैसिलिटी प्रोवाइड करने के लिए आरआरबीज को ओपन किया गया और 1975 के अंदर 2 अक्टूबर के अंदर, ठीक है। और देखिए स्टेट कैपिटल के अंदर इसके जो हेडक्वार्टर होते हैं, हर स्टेट के अंदर जितने भी कैपिटल हैं उनकी, उनके अंदर क्या होते हैं, इनके हेडक्वार्टर्स होते हैं। एचडीएफसी क्या है, देखिए HDFC housing development and finance corporation limited, इसका जो आपका एस्टेब्लिश्ड ईयर है 1977, हेडक्वार्टर मुंबई के अंदर है। देखिए जनरली मैक्सिमम का हमारा हेडक्वार्टर क्या है, मुंबई के अंदर है। तो ये आपको याद रखना है कि अगर कि आप वैसे तो आपको सबको पता होना चाहिए, बट आपको नहीं लग रहा है तो मैक्सिमम क्या है, आप मुंबई आंसर लगाते हो तो मे बी चांस आपके 80% सही होने के हैं, ठीक है। बट कोशिश करना सबके हेडक्वार्टर आपको सही से याद ही होने चाहिए। Next is security exchange board of India SEBI. SEBI का फुल फॉर्म कई बार बच्चे लिख देते हैं सिक्योरिटी एक्सचेंज, वो आपका stock exchange board of India, तो स्टॉक एक्सचेंज बोर्ड नहीं है, देखिए securities and exchange board of India है सेबी, जिसका आपका ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल इसका क्या है एस्टेब्लिशमेंट ईयर है और 1992 को इसको लीगल राइट्स दे दिए गए। हेडक्वार्टर है मुंबई के अंदर। नेशनल हाउसिंग बैंक एनएचबी, ठीक है, इसका फुल फॉर्म पूछा गया था हमारे अभी रिसेंटली एसएससी आपका सीएचएसएल के अंदर, तो जुलाई 1988 इसका क्या है एस्टेब्लिश्ड ईयर है, न्यू दिल्ली इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। नेक्स्ट है आपके भारतीय महिला बैंक। भारतीय महिला बैंक देखिए आपका कहाँ है, 2013 में इसका एस्टेब्लिश हुआ, न्यू दिल्ली हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट इज इंडियन इन, आपका नेक्स्ट है आपका insurance regulatory development authority IRDA। IRDA का देखिए कई बार क्वेश्चन आता है जितने भी बैंकिंग के एग्जाम है, तो ये सारे जितने भी बैंकिंग एग्जाम है उनमें तो आएंगे आएंगे, बट आपके सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हैदराबाद हेडक्वार्टर है इसका। और नबार्ड, नबार्ड की फुल फॉर्म देखिए होती है national bank of agriculture and rural development. Establish year है 12 जुलाई 1982 और हेडक्वार्टर है मुंबई के अंदर, ठीक है। तो ये कुछ हमारे इंडिया के हमारे जो मेजर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स हैं जिनके ऊपर आपके क्वेश्चंस आते हैं। देखिए 100% गारंटी है अगर कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट का क्वेश्चन आएगा तो इनमें से ही आएगा, ठीक है। बिकॉज ये हमारे क्या है मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट और मोस्ट एक्सपेक्टेड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स हैं जिन पर एग्जाम्स के अंदर पूछे जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए हमारे कितने भी इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट कौन कौन से हैं। देखिए इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स के अंदर आते हैं जो कि हमारे विदेशों में हैं और जो कि हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ है आपकी, ठीक है, फाइनेंशियल ग्रोथ के लिए काम करते हैं। तो सबसे पहले हमारा पूछा जाता है वर्ल्ड बैंक। तो वर्ल्ड बैंक का जो आपका देखिए एस्टेब्लिशमेंट ईयर है वो आपकी 1944, 1944 में इसकी स्थापना हुई थी और जो हेडक्वार्टर है वो आपका वॉशिंगटन डीसी यानी कि अमेरिका के अंदर है। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जो जो आपके यूनिवर्सली मॉनेटरी पॉलिसी को हमारा रेगुलेट करता है वो है आईएमएफ। इसका जो आपका एस्टेब्लिशमेंट ईयर है 1945, हेडक्वार्टर है Washington DC, United States of America. अगला है यूनेस्को। देखिए यूनेस्को का आपका एस्टेब्लिशमेंट ईयर 1945, आपका हेडक्वार्टर है पेरिस फ्रांस के अंदर, ठीक है। FAO Food and agriculture organisation 1945 establishment year है, रोम इटली के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, आपको बताना है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की अभी जो रिसेंट जो लास्ट आपकी जो इसकी बैठक हुई थी, ठीक है, वो कहाँ पे हुई थी और उसमें कौन कौन सी जो कंट्रियों ने पार्टिसिपेट किया था, ठीक है, क्या उसमें इंडिया पार्टिसिपेट करता है क्या नहीं करता, ये सब चीज़ों को आपको मुझे कमेंट्स में बताना है, ठीक है। और देखिए 1971 इसका क्या है, स्टैब्लिश्ड ईयर है, जिनेवा स्विट्जरलैंड इसका हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट आपका देखिए क्या है, UNCTAD, United Nation Conference on Trade and Development, trade और उसको डेवलप करने के लिए पॉलिसी मेकिंग करता है आपका UNCTAD। और 1964 इसका क्या है, स्टैब्लिश्ड ईयर है, जिनेवा स्विट्जरलैंड क्या है इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। Next is Commonwealth nation. Commonwealth nation देखिए आपको बताना है कि कॉमनवेल्थ नेशन के अंदर हमारी जो कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ हैं उसमें कितने कंट्रीज़ आते हैं और क्या इंडिया उसका पार्टिसिपेट करता है उसके अंदर क्या नहीं करता, ठीक है। नेक्स्ट देखिए 1949 इसका स्टैब्लिश्ड ईयर है, लंदन यूके अम्बा क्या है इसका हेडक्वार्टर है। ICJ International Court of Justice 1945 establish year, Hague Netherland इसका क्या है आपका आपका हेडक्वार्टर है। और जितने भी आपके यूनाइटेड नेशन की जुडिशरी है वो किसके अंडर आती है, आईसीजे के अंडर आती है, ठीक है। ओपेक कंट्री, ओपेक कंट्री कौन सी होती है आपकी, organisation of the petroleum exporting, जितनी भी पेट्रोलियम एक्सपोर्टिंग है, देखिए आपको बताना है कि वेनेजुला है, वेनेजुला अब क्या वो पेट्रोलियम रिजर्व उसके अंदर है या नहीं है, क्या वो ओपेक कंट्री के अंदर आता है या नहीं आता, और इंडिया ओपेक कंट्री के अंदर आता है या नहीं आता है, ठीक है। और total number of OPEC country कितनी है आप सभी को मुझे ये बतानी है ये सब चीज़ें, ठीक है, कमेंट्स के अंदर मैं वेट करूंगा आपके कमेंट्स का। नेक्स्ट हमारे देखिए क्या है, वियना ऑस्ट्रेलिया के अंदर हेडक्वार्टर है। आसियान, आसियान की फुल फॉर्म है association of South East Nation, ठीक है, आपका हेडक्वार्टर है जकार्ता इंडोनेशिया के अंदर, स्टैब्लिश्ड ईयर है 1967। आप देखिए नेक्स्ट है आपका इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, आपका जो स्टैब्लिश्ड ईयर है 1919 और आपका आपका हेडक्वार्टर है आपका जिनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर। नेक्स्ट है देखिए WHO World Health Organization, आप 1948 इसका क्या है स्टैब्लिश्ड ईयर है और जिनेवा क्या है इसके और स्विट्जरलैंड इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। WHO के अभी कौन है डायरेक्टर कौन है, ठीक है, इसका मुझे आपको बताना है, ठीक है। एडीबी क्या है, एशियन डेवलपमेंट बैंक, हेडक्वार्टर है देखिए आपका मनीला के फिलीपींस के अंदर। और बात करते हैं स्टैब्लिश्ड ईयर है आपकी 1966। फीफा, फीफा की फुल फॉर्म आपको मुझे बतानी है देखिए कमेंट्स में, ठीक है। Nineteen four, nineteen zero four ये इसकी क्या है आपकी स्टैब्लिश्ड ईयर है। ज्यूरिक स्विट्जरलैंड इसका हेडक्वार्टर है। आईसीसी, ठीक है, ICC 1909 established year, Dubai United States Emirate ये इसका क्या है आपका हेडक्वार्टर है। SAARC South South Asian Association of Regional Corporation 1985 established year, Kathmandu Nepal इसका क्या है हेडक्वार्टर है। डब्ल्यूटीओ जिसको हम पहले बोलते थे GATT General Agreement Trade and Tariff, कई बार पूछ लेते हैं जो जीएटीटी का फुल फॉर्म क्या है, स्टैब्लिशमेंट ईयर 1995 और आपका हेडक्वार्टर है आपका जेनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर, ठीक है।
तो ये हमारे क्या हुए बेसिक आपके इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हंड्रेड परसेंट अगर क्वेश्चन आपका फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट से आएगा तो इसी आपके लिस्ट से आएगा, ठीक है, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा। तो आपको इतने इंस्टीट्यूशन तो आपको याद ही होने चाहिए, ठीक है। अब बात करते हैं देखिए करेंसी प्रिंटिंग प्रेस और आपके मिंट के बारे में कि भाई इंडिया की जितनी भी करेंसी प्रेस हैं वो कहाँ कहाँ पे हैं, क्या क्या वो प्रेस पे क्या करती हैं, वो प्रिंट करती हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं देखिए सिक्योरिटी प्रिंटिंग प्रेस। देखिए security printing press, basically security printing press क्या होती है इसके बारे में देखते हैं। देखिए पोस्ट ऑफिस रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स होते हैं जितने भी, वो हमारे क्या करती है सिक्योरिटी प्रिंटिंग प्रेस हमारी क्या करती है, छापती है, प्रिंट करती है। तो क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि भाई सिक्योरिटी प्रिंटिंग प्रेस है वो उसका काम क्या है, वो कहाँ पे है, ठीक है, ये सब चीज़ें। तो ये इसका काम क्या है हमारा, पोस्ट ऑफिस रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स, ठीक है, पोस्ट ऑफिस रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स हो गया। सेंट्रल आपके एक्साइज ड्यूटी स्टैम्प्स, ठीक है, जितनी भी स्टैम्प्स हैं हमारी वो कौन करता है, सिक्योरिटी प्रिंटिंग प्रेस हमारी करते हैं, ठीक है। और सेकंड देखिए पॉइंट देखते हैं इंडिया के अंदर कौन कौन सी हमारी सिक्योरिटी प्रेस हैं वो देखते हैं। देखिए सबसे पहले हमारी कौन सी है, ये इसी का सब पार्ट है। सबसे पहले है नासिक महाराष्ट्र, ठीक है, नासिक जो महाराष्ट्र है ये क्या करती है, देखिए पोस्ट ऑफिस रिलेटेड डॉक्यूमेंट, जैसे मैंने अभी डिस्कस किया पोस्ट ऑफिस रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स हैं उनको प्रिंट करना, ठीक है। Judicial and non judicial stamp paper, ठीक है, क्या क्या करती है, judicial and non judicial stamp papers, ठीक है, इनको क्या करना, प्रिंट करना, ठीक है। जितने भी गवर्नमेंट पेपर हैं, कोई प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन नहीं प्रिंट करती है, तो इनकी भी क्या है गवर्नमेंट रजिस्टर्ड ऑथोराइज प्रेस होती हैं जो इसको क्या करती हैं, प्रिंट करती हैं, ठीक है। तो आपको कई बार क्वेश्चंस पूछ लेते हैं कि जो नासिक में जो महाराष्ट्र नासिक के अंदर जो हमारी प्रेस है, ठीक है, जो सिक्योरिटी प्रिंटिंग प्रेस है वो क्या करती है, तो आपको पता होना चाहिए प्रिंटिंग प्रेस वो हमारी क्या करती है, पोस्ट ऑफिस रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स हैं, judicial and non judicial stamps हैं, ठीक है। चेक्स एंड बॉन्ड्स, तो जितने भी हमारे गवर्नमेंट के चेक्स और बॉन्ड्स हैं, ठीक है, बॉन्ड पेपर हैं, वो हमारे क्या करती है, बॉन्ड्स ऑफ बैंक्स, ये हमारी प्रेस प्रिंट करती है, ठीक है। नेशनल सेविंग पेपर, ठीक है, पोस्टल ऑर्डर्स, पासपोर्ट हैं, ठीक है हमारे, और इंदिरा विकास पत्र, ठीक है, ये हमारी चीज़ें क्या करती है, किसान विकास पत्र, तो ये सारी चीज़ें हमारी कौन करता है, नासिक के अंदर जो हमारी सिक्योरिटी प्रिंटिंग प्रेस है वो करती है। देखिए सेकंड देखते हैं करेंसी प्रेस नोट्स, ठीक है। अब हमारे जो करेंसी प्रेस नोट्स हैं ये कहाँ होते हैं, ठीक है, करेंसी प्रेस नोट्स ये कहाँ आपके प्रेस आपके जो होते हैं प्रिंट होते हैं वो देखते हैं। देखिए ये होते हैं, ये भी आपके कहाँ होते हैं, नासिक महाराष्ट्र, ठीक है, नासिक महाराष्ट्र के अंदर। और कौन कौन से नोट्स होते हैं, देखिए टेन रुपीज़ आपके, ठीक है, टू थाउजेंड रुपीज़ नोट है, फाइव हंड्रेड रुपीज़ नोट है जो अभी नए नोट आए हैं आपके, ठीक है, फिफ्टी रुपीज़ है, हंड्रेड रुपीज़ है, ठीक है।
तो यहीं प्रिंट होते हैं आपके कहाँ पे, नासिक और महाराष्ट्र के अंदर। तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि टू थाउजेंड रुपीज़ और फाइव थाउजेंड रुपीज़ के जो न्यू नोट हैं वो कहाँ प्रिंट हो रहे हैं, तो वो आपके हो रहे हैं नासिक महाराष्ट्र के पास, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए बैंक नोट प्रेस। अब बैंक नोट प्रेस कौन कौन सी है, देखिए बैंक नोट प्रेस ये है आपकी देवास। अब देवास कहाँ पड़ता है, मध्य प्रदेश एमपी के अंदर, ठीक है। ये क्या करती है आपकी, देखिए ट्वेंटी रुपीज़, फिफ्टी रुपीज़, यहाँ भी इस यहाँ भी प्रिंट होंगे, हंड्रेड रुपीज़, टू हंड्रेड रुपीज़, ठीक है, और फाइव हंड्रेड रुपीज़। तो दो सौ रुपये का जो नोट होगा वो कहाँ प्रिंट हो रहा है, देवास मध्य प्रदेश के अंदर, ठीक है। तो this printing press is under supervision of finance ministry, और ये किसके अंडर है सारी, ये फाइनेंस मिनिस्ट्री यानी कि वित्त मंत्रालय के अंडर होती हैं। तो कई बार पूछ लेते हैं क्वेश्चन की और क्या क्या है हमारा, ये किसके अंडर आती हैं, ठीक है। और क्या बनाते हैं ये करेंसी प्रिंटिंग इंक, ये भी हमारा कौन बनाता है, देवास जो, और जो एमपी के अंदर जो हमारी बैंक की आपकी जो प्रेस है वो इस इंक को भी बनाती है, ठीक है। सिग्नेचर ऑफ फाइनेंस सेक्रेटरी आपको बताना है, देखिए ये आपको जो वन रुपी का नोट होता है इसके ऊपर किसके साइन होते हैं, देखिए सिग्नेचर होते हैं इसके ऊपर फाइनेंस सेक्रेटरी के, और बाकी के ऊपर किसके होते हैं आपके गवर्नर, ठीक है। आरबीआई का जो गवर्नर है अभी रिसेंटली कौन है, शक्तिकांत दास। तो आरबीआई के गवर्नर के हमारे जो सिग्नेचर होते हैं सभी नोटों पर, लेकिन ए वन रुपीज़ का जो नोट होता है उसके ऊपर साइन किसके होते हैं, फाइनेंस सेक्रेटरी के साइन होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट की पॉइंट हमें देखना है करेंसी नोट्स के बारे में, जो आरबीआई के सुपरविजन के अंडर है, ठीक है। अब फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर कौन सी है, देखिए देवास की है, तो आरबीआई के अंडर कौन सी है, आरबीआई सुपरविजन प्रेस कौन सी है, एक है आपकी सती पानी वेस्ट बंगाल, ठीक है, और मैसूर कर्नाटका, ठीक है। ये दोनों हमारी किसके अंदर आती हैं, आरबीआई के अंदर आती हैं। और यहाँ पर क्या है, all type of currency notes क्या होते हैं, प्रिंट होते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट की पॉइंट देखते हैं, देखिए सिक्योरिटी पेपर मिल। अब ये जो पेपर है वो कहाँ से बनता है, तो वो बनता है हमारा होशंगाबाद, ठीक है। तो जो हमारा पेपर है वो बनता है होशंगाबाद मध्य प्रदेश के अंदर, और हमारे जो देवास के अंदर क्या है करेंसी नोट प्रिंट होते हैं, और नासिक के अंदर भी करेंसी नोट के साथ साथ आपके क्या हैं, आपके जितने भी पोस्टल स्टैम्प्स हैं, आपके जुडिशियल जो आपके जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं, बॉन्ड्स हैं, चेक्स हैं, वो सारे प्रिंट होते हैं आपके आपके नासिक महाराष्ट्र के अंदर, ठीक है। और मिंट्स के बारे में बात करें, देखिए मिंट्स कौन होती हैं, इंडियन की गवर्नमेंट जो मिंट्स होती हैं जहाँ पर क्या बनते हैं आपके सिक्के बनते हैं, ठीक है। तो देखिए मिंट्स कहाँ कहाँ के कहाँ कहाँ पे हैं आपकी, फर्स्ट है आपकी मुंबई के अंदर, दूसरी है Kolkata, third is Hyderabad and fourth is Noida, ठीक है। और स्टैब्लिश्ड ईयर की बात करें तो मुंबई की हमारी हुई 1830 के अंदर, कोलकाता की स्टैब्लिश्ड ईयर है 1903, ये पूछ लेते हैं कई बार। हैदराबाद की जो मिंट है वो आपकी 1950 में स्टैब्लिश हुई और नोएडा की हुई 1989, ठीक है। तो ये फोर मेजर मिंट है हमारी जो क्या करती हैं आपकी जो कॉइन्स हैं हमारे, जो सिक्के हैं उनको बनाती हैं, ठीक है। तो ये हमारी देखिए सारी चीज़ें हैं जो आपकी जो फाइनेंस से रिलेटेड हैं, ठीक है। तो यहाँ हमने जो कवर किए हैं सारे टॉपिक आपके इस वीडियो के। और देखिए जिन लोगों ने पार्ट वन पार्ट टू को नहीं लिया हुआ है, जिसमें हमने बेसिक फंडामेंटल को कवर किया है, तो पहले पार्ट वन को लीजिए, उसके बाद आप इस वीडियो को देखिए, क्योंकि जो जितने भी टॉपिक्स हैं वो सारे इंटरकनेक्टेड हैं। बिकॉज आपने मॉनेटरी पॉलिसी और आपके जो फिजिकल पॉलिसी है, फिजिकल डेफिसिट है, वो सब मैंने पार्ट टू में डिस्कस किया था। अगर आपने वो नहीं लिया तो आपको पार्ट थ्री समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो देखिए पार्ट वन में हमने ये डिस्कस किया था, पार्ट टू के अंदर ये मैंने टॉपिक डिस्कस किए थे, प्लानिंग कमीशन है, नीति आयोग है, फिस्कल पॉलिसी, रिवेन्यू एक्सपेंडिचर है, वेरियस टाइप ऑफ टैक्सेज है, जीएसटी, वैट, डीमोनेटाइजेशन है, आरबीआई है, मॉनेटरी पॉलिसीज है। तो ये सारे टॉपिक को हमने पार्ट टू के अंदर डिस्कस किया था, ठीक है। अब देखिए पार्ट थ्री ये हमने आज डिस्कस किया है, और पार्ट फोर के अंदर हम जो बचे हुए टॉपिक हैं, जैसे हम बात करते हैं मार्केट है, थ्योरी ऑफ इलास्टिसिटी है, ठीक है, डिमांड है और सप्लाई कर्व है। तो ये सारे टर्म्स के पढ़ने के बाद हम क्या करेंगे, अनएम्प्लॉयमेंट, पॉवर्टी, तो ये सारे जो टर्म है ये हम कवर करेंगे पार्ट फोर के अंदर। और इसके बाद हमारा देखिए बात करते हैं तो हमारा जो जो आपका इकोनॉमिक्स का सेशन है वो कंप्लीट हो जाएगा, और उसके बाद हम देखेंगे पॉलिटी को, ठीक है। तो जितने भी स्टूडेंट्स को देख रहे हैं, एक तो सेशन को सब्सक्राइब कीजिए, आप आप देखिए लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि मुझे पता लगे कि कितने स्टूडेंट इसको देख रहे हैं। और देखिए नेक्स्ट वीडियो में जब हम मिलेंगे तो हम क्या करेंगे, आपके इकोनॉमिक्स को कम्प्लीटली फिनिश करेंगे और आने वाले नेक्स्ट लेक्चर में हम पॉलिटी को स्टार्ट करेंगे, ठीक है। आपके कोई भी फीडबैक है, आपको प्रॉब्लम है आपके करियर से रिलेटेड, या कोई भी आपको प्रॉब्लम आ रही है प्रिपरेशन में, तो आप डायरेक्ट मुझे मेल कर सकते हैं। मैंने अपनी मेल आईडी भी डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे होम स्टे सेफ।